IBS Records ਦਾ ਧਾਰਮਿਕ ਉਪਰਾਲਾ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸਤ ਸਾਚ ਸ੍ਰੀ ਨਿਵਾਸ, ਆਦ ਪੁਰਖ ਸਦਾ ਤੁਹੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਵਾਹਿ ਜੀਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਵਾਹਿ ਜੀਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਸੋ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਆਪ ਜੀ ਨੇ विचार श्रवण की थी, तो वो विचार आज हम फिर दोहराएंगे। गुरु नानक साहिब महाराज जी को सिद्ध प्रश्न कर रहे हैं और गुरु नानक साहिब महाराज जी उनका उत्तर देते हुए वाणियों के साथ, लाइनों के साथ उनका हृदय जो उनको शील करने के लिए, शीतल करने के लिए गुरु नानक साहिब महाराज सत्य मार्ग को बताने के लिए सिद्धों के साथ मुलाकात हो रही है। तो आओ आगे फिर क्या सवाल गुरु नानक साहब महाराज से सिद्धों ने पूछा, आओ श्रवण करते हैं। तो गुरु साहब महाराज ने जब बताया उनको कि कोई किसी को यश प्राप्त होता है, उसकी वड्याई करता है, उसकी बहुत बड़ाई होती है, किसी को कुछ मिलता है तब उसकी बड़े उसके चिन्ह निशान है। तो फिर आगे गुरु साहब फरमाते हैं, गावे को विद्या विखम विचार। अब गुरु साहिब फरमाते हैं, गावे को विद्या विखम विचार। गुरु साहब फरमाते हैं, ऐसे लोगों को कोई पंडित विद्या विखम, कठिन विद्या, वेद शास्त्र, वेद खट ज्योतिष व्याकरण आदि विचार करके उस वाहेगुरु के जश को गा रहे हैं, जिन्होंने शास्त्रों को पढ़ लिया है, वेदों को पढ़ लिया है, कोई इस प्रकार से उस वाहेगुरु को गा रहा है, कोई इस प्रसा-, इस प्रकार से वाहेगुरु के जस को गायन कर रहा है। तो फिर जब सिद्धों ने पूछा, गुरु साहिब क्या ऐसी ही गुरु साहब की वड्याई चलती है और कुछ नहीं होता है? तो आगे गुरु नानक साहब फरमाते हैं, गावे को साज करे तान खेह। तो गुरु साहब फरमाते हैं, कोई भौतिक विज्ञानी जो है, पांच भौतिक शरीर, कोई भौतिक विज्ञानी जो है इस ढंग के साथ प्रभु का जस गा रहा है, उस प्रभु की कुदरत द्वारा तान शरीर के रच रच के कभी मिटाता है तो कभी पालता है। तो गुरु साहब की वाणी का फरमान है, रामकली महला पंजवा, पांचवें गुरु गुरु अर्जुन साहिब जी की वाणी का फरमान है।
माटी माटी होई एक। गुरु साहब कहते ये शरीर जो है पांच भौतिक शरीर है और इसको माटी कहा गया है, और ये माटी के संग होकर माटी हो जाती है। जब माटी के संग होती तो माटी, चाहे वो कब्रों के अंदर हो, चाहे वो शमशान में हो, तो खाक के साथ खाक कह लो, चाहे माटी के साथ अगर कब्रिस्तान में दाबा जाए तो बोल दो कि कब्रिस्तान मट्टी के अंदर वो मट्टी हो जाती है। तो गुरु नानक साहिब जी फरमाते हैं इस दिलों को, कोई गावे को साज करे तान खेह, उस परमात्मा की बनाई सृष्टि को सजा करके फिर उसको मिटाना, उसको बनाना, उसको पालना, फिर ख़त्म करना, ये उसकी मर्जी है, ये उसका आश्चर्य है, ये उसका प्यार है उस परवरदिगार का। तो फिर इस पंक्ति में फरमाते हैं, जब इस पंक्ति में तत्व दिया गया है कि जो शरीर का यहाँ पे देह का मतलब है, तन का मतलब यहाँ पे लिया गया है माटी के संग, क्योंकि तन माटी को माटी होना है, इसलिए इसका, इसका अर्थ जो है, इसका मायना जो है वो माटी ही बनता है। तो आगे से गुरु साहब फिर फरमाते हैं, गावे को जी लै फिर देह। कोई रूह ज्ञानी इस ढंग के साथ वाहिगुरु का यश गा रहा है, कोई अकाल पुरख वाहिगुरु जीव को जी जिंद जान जीव कला दे करके, उसकी कला दे करके उसको गा रहा है, वो अपने आप को स्वयं खुद गवाता है। किसी जीव में कला डालकर, किसी जीव में कोई चीज डालकर स्वयं वो अपने आप को परवरदिगार गवा लेता है, अपने आप को गवाता है, उसको स्वयं परवरदिगार सब दुनिया गाती है, कोई अपनी जुक्ति से। इसलिए बहुत सुंदर विचार गुरु साहब ने यहाँ प्रकट किए हैं, बहुत प्यार से उन्होंने बोलकर समझाया हुआ है। जुड़ जुड़ विछड़े विछड़ जुड़े, जीव जीव मुए मुए जीव, के जीव जीव मुए मुए जीवे, के जुड़ जुड़ विछड़े। और परवरदिगार की खेड़ ऐसी है कि जोड़ जोड़ के बिछोड़ देता है। कई बार ऐसा होता है कि कहीं भी किसी का मिलन हो, कहीं माँ बाप का बच्चे के साथ मिलन हो, तो उनको ही बिछोड़ देता है। इस दुनिया से इंतकाल हो जाता है, या फिर माँ को या फिर भाई को या फिर बाप को ले जाते हैं। इंतकाल, बिछोड़ा, उसको बिछोड़ा कहते हैं। तो जुड़ जुड़ बिछड़े विछड़ जुड़े, और जो बिछड़े हुए हैं उनको जोड़ने का काम भी परवरदिगार वाहिगुरु करते हैं। जीव, जीव यहाँ पे इंसान का नाम है। किसी जीव को ले लो, किसी भी जीव को आप ले लो, उसका नाम जीव यहाँ पे दिया गया है, जीव। और दूसरा फिर जीव क्यों बोला, जीव मुए मुए जीवे, जो जीव जी रहे हैं उनको मारने का शौक भी परवरदिगार रखते हैं, और जो मरे हुए हैं उनको जीवन दान देने का शौक भी पर-, परवरदिगार वाहिगुरु रखते हैं।
इसलिए उसकी खेड़ आश्चर्य वाली खेड़ है, आश्चर्य खेड़ है, समझ नहीं आती क्या करते इस खेल के अंदर। ये खेल उनका आश्चर्य है, कोई समझ नहीं सकता उनके खेल को। इसलिए गुरु साहब उनको समझा रहे हैं। फिर गुरु साहब फरमाते हैं, गावे को जापै दिसै दूर। कोई पुरुष ज्ञानी जिसको प्रभु दूर दिखता है, वो उसको दूर जान के उसे गा रहा है, अपनी मत के मुताबिक गा रहा है। तो इस तरह गुरु से फरमा रहे सिद्ध लोगों को जिसकी मत, जिसकी बुद्धि जितनी है उतना ही वो गायन कर रहा है। फिर गुरु साहब सिद्धों को समझाते पंक्ति उच्चारण करते हैं और फरमाते हैं पंक्ति में, गुरु साहब फरमाते हैं, गावै को वेखै हादरा हदूर, गावै को वेखै हादरा हदूर, के उस कोई तत्व ज्ञानी उस अकाल पुरख वाहे गुरु को हाजिर नाजिर जानकर प्रत्यक्ष उनको देखकर गा रहा है। यथा <clears throat> बहुत अच्छे गुरु साहब ने वचन यहाँ पे कहे हुए हैं। आपे नेड़े दूर आपे, आपे ही आपे मंझ मियानो, आपे वेखै सुनै आपे ही, कुदरत करे जहानो, जो तिस पावै नानका हुक्म सोई परवानो। तो गुरु साहब फरमाते हैं कि आपे नेड़े दूर आपे ही, वो आप ही पास है, आप ही वो दूर है, आप ही मंझ मियानो, और सब कुछ वो आप है। आपे वेखै सुने आपे ही, आप ही देखता है, आप ही सुनता है। कुदरत करे जहानों, ये कुदरत जहान को प्रकट करने वाली है इस दुनिया को। जो तिस भावै नानका हुक्म सोई परवानो, जो जो अच्छा लगे उस परवरदिगार को उसी हुक्म को परवान करना चाहिए। तो फिर सिद्धू ने प्रश्न किया, ऐ सतगुरु जी, सारे जीव उस प्रभु के जस को इसी तरीके से गाते हैं, उसकी katha व्याख्या भी करते हैं। ता सतगुरु साहब महाराज जी फरमाते हैं, उन्होंने इस इनकी बातों का जवाब अगली आगे वाली लाइनों में जवाब दिया है। कथना कथी न आवै तोट, काथ कथ कथी कोटि कोट कोट कोट। ऐसे अब फरमाते हैं कि कथना कथी न आवै तोट, उस परवरदिगार की katha का कोई तोट नहीं है। कोई जितना मर्जी अपने आप से katha करे, जितना मर्जी कोई ज्ञानी से महाज्ञानी बन जाए, बहुत बड़ा ज्ञानी, फिर भी उस परवरदिगार की katha को, उस परवरदिगार की तकरीर को बड़ा नहीं कर सकता।
उनकी उस परवरदिगार की तारीफ को, परवरदिगार की सिफत सलाह को बढ़ा बढ़ा कर वो थक जाएगा, लेकिन उस परवरदिगार की कथा का कोई तोट नहीं है। कहाँ तक है वो? फरमाते हैं, काथ कथ कथी कोटि कोट कोट के कई करोड़ लोग, तो गुरु साहब फरमाते हैं ऐसे दिलों को करोड़ ही लोग पंडित विद्वान, करोड़ ही लोग उक्ति जुक्ति के साथ कथन करते हैं, पर उस प्रभु की कथा कोई तोटा नहीं आता है। ऐसे दिलों को बहुत सारे लोग ऐसे वाहे गुरु की कथा का दृष्टांत करते हैं, गुरु साहब के बारे में बहुत कुछ बोलते हैं, पर लेकिन फिर भी कथना कथी ना आवे तोट, उस कथा का कोई तोटा नहीं है, कोई मूल्य नहीं है, इसलिए वो कथा अतोट है। कोई ये नहीं कह सकता कि यहाँ पे कथा खत्म हो गई है, उसकी कथा आगे भी है, ऐसा गुरु साहिब फरमा रहे हैं। तो फिर जब सिद्धों ने प्रश्न किया कि ये जितने जीव प्रभु का जस गाते हैं, कथा वार्ता भी करते हैं, क्या खान पान के लिए खुराक कौन देता है इनको? तो सतगुरु साहिब जी ने फरमाया, तो सिद्धों का ये दिल में शंका आ गया कि अगर ऐसे जीव सब गाते रहे उस परमात्मा को, तो इनको खान पाने के लिए कौन देता है, खाने के लिए पीने के लिए कौन देता है, कहाँ से आता है? तो गुरु साहब महाराज जी ने उनको बादलील ये जवाब दिया। तो उन्होंने जब पूछा कि महाराज जब ये खान पान इसमें चलता है, कौन है इनका पीछे जो खाने पीने के लिए देता है? तो गुरु साहब ने फरमाया, देदा दे लै दे थक पाहे, जुगा जुगंतर खाही खाहे। कहते ऐसे दिलों को देदा देने वाला दाता प्रभु है, सब जीवा को वस्तु वही देता है, और लेने वाले जीव ले लेकर थक जाते हैं। और गुरु साहब फरमाते हैं कि उसकी दी हुई दात जुगा जुगंतर तक, आगे वाले जुगों जुगात तक वो खा ही खाए, खा खा कर भी वो थक जाते हैं। इसलिए वो थक जाते हैं पर उनको तोड़ नहीं आती है। गुरु नानक साहब कहते हैं सिद्ध लोगों को, गुरु नानक साहब महाराज ने फरमाया सिद्ध लोगों को जब परवरदिगार उनके खाने पीने का प्रबंध करते हैं ना, उनकी आने वाली हजारों पीढ़ियां भी कुलें बैठकर खा सकती हैं, जब परवरदिगार सबको देता है। <clears throat> तो ऐसा गुरु साहिब फरमाते हैं, गौड़ी ग्वार में फरमाया, देनहार दातार मैं नित चितारिया, निखुट न जाई मूल, अतुल भंडारिया, कि देन हार दातार, ऐ सिद्ध लोको कि देन हार दातार, वो देने वाला प्रभु परमात्मा मैं नित चितारिया। जो सबको जीव को रोजी देता है वही परमात्मा उसको नित चितारा जाता है, याद किया जाता है। और जो जो जीव उस परवरदिगार को याद करता है उस उस जीव के भंडारे भरते जाते हैं। इसलिए फरमाया निखुट ना जाई मूल अतुल भंडारिया, कि निखुट तिल मात्र सा भी उसके घर में तोट नहीं रह जाता है। अतुल भंडारिया और अतुल बेतला बेहिसाब उसके घर में भंडारे हैं जिसको बख्शता है। तो फिर सिद्धों ने प्रश्न किया कि सतगुरु जी, कोई जीव किस राह फिर रहा है और कोई जीव किस राह, अक्सर इनसे क्या कंट्रोल है? तो हजूर साहब फरमाते हैं, गुरु साहब महाराज जी ने उनका जवाब देते हुए फरमाया, हुक्मे हुक्म चलाए राहो। गुरु साहब कहते हैं कि ऐसे लोगों को हुक्मी प्रभु के हुक्म का पालक है और वो अपने हुक्म से, अपने हुक्म द्वारा ही सब जीवों को चला रहा है। नानक विगसै बेपरवाह। और फिर फरमाते हैं कि फिर ये जीव नादानगी और अपतगाह देखते हैं तो बेपरवाह मालिक प्रसन्न होता है। और जैसे बच्चे की बाल लीला को देख के माता पिता खुश होते हैं, ऐसे परवरदिगार अपनी सृष्टि को देखकर खुश होते हैं। कोई नाच रहा होता है, कोई गा रहा होता है, कोई खेल रहा होता है, कोई कुछ कर रहा होता है, कोई तमाशे कर रहा होता है, कोई बाजीगर होता है। ये परवरदिगार की सृष्टि ऐसी है, ऐसे ही परवरदिगार खुश होता है। ये सब उसके बाल हैं, सब उसके बच्चे हैं, सब उसके परिवार हैं। इसलिए परवरदिगार अपने बच्चों, अपने परिवार को देख देख कर हंसते हैं और बेपरवाह रहते हैं, कोई परवाह नहीं। हजारों धरतियों का नाश हो जाए तो भी कोई परवाह नहीं, क्योंकि वो मालिक हैं, बनाना जानते हैं, इसलिए उनको कोई परवाह नहीं होती। तो फिर जब जब सिद्ध लोग थे तो गुरु नानक साहब महाराज से फिर बेनती की, सतगुरु जी वो प्रभु बेपरवाह है और सर्वशक्तिमान पातशाह का पातशाह है, उसका राज प्रबंध राष्ट्रीय भाषा और अनुकूल पाप फरमाते हैं कि न जाना उसका कौन सा है।
तो <clears throat> महाराज साहब ने कहा कि उनका वो कौन सा ऐसा स्थान है जहाँ पर वो जाने जाते हैं कि ना जाने वाला इंसान वो कौन सा स्थान जो ना जानने वाला है। तो गुरु साहब माँ ने बहुत सुंदर लफ्जों में कहा, साच कहो सुन लेहो सब है, जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभ पायो। तो महाराज साहब ने इस प्रकार उनको बताया, साचा साहिब साच नाय भाख्या पाओ अपार। ऐसे लोगों वो प्रभु सच्चा साहिब सच्चा पातशाह है, उसके नाम अथवा न्याय भी सच्चा है। और इसलिए महाराज साहब ने इस बारे में फरमा दिया है कि जो भी वो करता है सच है। उथै सच्चे ही सच निबड़ै, चौण वख कड्ढे जजमालिया। तो महाराज कहते जो भी वो करता है सत्य करता है, उसका न्याय भी सच, उसका धर्म भी सच, वो पातशाह है। एक होता है बादशाह, एक होता है पातशाह। पातशाह का मतलब है इज्जत का मालिक, बादशाह का मतलब है वाद विवाद को संभालने वाला। तो ये पातशाह इज्जतों का मालिक है, हर एक को इज्जत प्रदान करता है। अब आगे वाले की मर्जी, इज्जत अच्छी लगे रख ले, वरना गवा भी सकता है वो। तो इसलिए परवरदिगार हर एक को इज्जत प्रदान करते हैं, इसलिए उनको पातशाह कहा जाता है। तो फिर जब गुरु साहब से ये वचन सुना तो फिर सिद्धों ने, सिद्धों के दिल में शंका आया कि सच्चे पातशाह, उस प्रभु का मेल मिलाप कैसा हो सकता है, कैसे वो पाया जाता है, दिखने में कैसे हैं। तो फिर गुरु साहब ने सृष्टि को समझाने के लिए साच कहूँ सुन ल्यो सब इन प्रेम कियो तिन ही प्रभ पायो, कि जो इंसान उस परवरदिगार से प्रेम प्यार करता है वही इंसान परवरदिगार को पा लेता है। तो फिर सिद्धों ने प्रश्न किया, वो पातशाह को अनेक भिखारी पातशाह प्रभु की किसे को दाता बख्श करता है? तो हजूर फरमाਉਂਦੇ ਹਨ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਭਿਖਾਰੀ ਨੂੰ ਦਾਤਾ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ हुजूर कि सिद्ध लोको वो भिखारियों को भी दात देने वाला है, भिखारी भी चले जाए, कोई बादशाह भी चले जाए, उसको भी दात देने वाला है। फिर फरमा दिया गुरु नानक साहिब जी ने, उसकी उत्तर जो प्रश्न का जवाब गुरु साहब उत्तर में इस दलील के राही दिया, आखै मंगह देह देह दात करे दातार। फरमाते हैं ऐसे लोगों उस प्रभु दर के भिखारी पहले उसकी आंखें जो उसकी यश करते हैं अथवा फिर प्रार्थना करते हैं, फिर उस अकाल पुरख को दाता मांगते हैं, वो दाता सबका मालिक है, उसको दाता कह के मांगते, अन्य दाता, ए दाता दात देने वाले परवरदिगार कृपा कर, ऐसे उससे मांगते हैं, वो बख्शिश करता है। फिर दरगाह से उनको बख्शिश मिलती है। और ये सब जाचना सुन के वो दातार प्रभु दीन दुनिया का दाता धर्म अर्थ काम मोक्ष बख्शिश करता है अपने सिख को। जो उस परवरदिगार से प्यार करता है उसी परवरदिगार को धर्म अर्थ काम मोक्ष बख्शिश कर देता है, अपना सिख जानकर कि इसने मुझसे प्यार किया है, जो परवरदिगार से प्यार करता है। तो फिर गुरु साहब आगे फरमा के बताते हैं, फिर के अगे रखिए जेत दिसै दरबार। तो सिद्धों ने कहा, फिर प्रश्न किया, ऐ सतगुरु जी, जेत के जिस जगह प्रभु का दरबार दिखता है उस प्रभु के दर आगे कौन सी चीज अर्पण करनी चाहिए, कौन सी चीज भेंट करनी चाहिए जो प्रभु के दरबार के सामने उनको दे सकें, और कौन सी ऐसा भेंट उनको प्रदान करनी चाहिए, चढ़ावा कौन सा देना चाहिए। तो फिर गुरु नानक साहब जी ने फरमाया, अमृत वेला सच नाओ वड्याई विचार। तो गुरु साहब फरमाते हैं कि सबसे बड़ा, और गुरु नानक साहब ने कहा इस दिलों को, गुरु नानक किस चीज़ को देखकर, गुरु नानक साहब जी फरमाते किस चीज़ को देखकर निरंकार परमात्मा खुश होते हैं। बोलन, बोलन का मतलब बताते हैं वचन बोलिए, जिसको सुन के प्रभु आगे से प्यार धारण करे और हमारा अच्छा प्यार हमें प्रदान हो। तो फिर गुरु नानक साहब फरमाते हैं, सतगुरु जी फरमाते हैं, ऐसे दिलों को जो तुम्हारे पहले प्रश्न का उत्तर ये है कि अमृत वेले, जो अमृत का समा, प्रभाती का समा होता है, गुरु साहब फरमाते हैं प्रभात के समय उठकर आप वृत्ति को एकाग्र करके सच्चे नाम का जाप और अभ्यास करके उस सच्चे पातशाह को भेंटा करो। नाम Simran पढ़कर उस परवरदिगार को भेंटा करो, क्योंकि परवरदिगार किसी चीज का भी भूखा नहीं है। उस परवरदिगार को आपके प्यार की ज़रूरत है, आपके नेम की ज़रूरत है। जो सुबह का नेम होता है ना, तकरीबन कोई पहला जब टाइम निकलता है बारह बजे का रात का, तो परवरदिगार को खुश करने का यही टाइम होता है, बारह से लेके पाँच तक का टाइम, सुबह तक का। आप बारह से लेके पाँच तक में परवरदिगार को खुश कर सकते हैं। उसका मतलब ये है क्योंकि हर वक्त आप परवरदिगार को उनका जाप करने से, नाम रटने से तो ठीक है, लेकिन एकाग्रता नहीं मिलती है, इंसान को चैन नहीं मिलता है। जब वो परवरदिगार की सिफत सलाह करता है, उसका यश करता है, तो उसके आसपास की जो वाइब्रेशन है वो चीखती है, वो बहुत बहुत ऊंचे ऊंचे बोल रहे होते हैं इधर उधर के लोग, तो ऐसे वो परवरदिगार का नाम नहीं रटन कर पाते हैं। तो रात का समय इसलिए नोटिस किया कि रात के समय में परवरदिगार की एकांत में अकेले रह करके केवल तुम और तुम्हारा परवरदिगार, इस तरीके से आपस अपने परवरदिगार को नाम रटन करके वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु बोलकर और उनके चरणों में प्रार्थना अर्पण करें कि हे सतगुरु सच्चे पातशाह जी, मैंने आपकी कृपा से इतने समय से इतने समय तक वाहे गुरु का जाप किया है, आप कृपा करो इस वाहे गुरु के जाप को आप अपनी दर्शनी भेंट रख लो कि तुम्हारे दर्शन हो जाएं, इसको अपनी दर्शनी भेंट जानकर आप कबूल कीजिए, स्वीकार कीजिए। तो फिर तुरंत परवरदिगार उस भेंट को स्वीकार कबूल कर लेते हैं और फिर कुछ ही दिनों में, कुछ ही क्षण मात्र, कुछ ही समयों में उसकी खेल बननी शुरू हो जाती है, उसको सब चीज़ें नजर आनी शुरू हो जाती है। जो वाहिगुरु का अभ्यास करता है, वाहिगुरु Simran का यश करता है, जो वाहिगुरु Simran का रटन करता है, स्वर्ण रखता है, तो उसको कुछ ही समय बाद, कुछ क्षणों समय बाद परवरदिगार के लक्षण जो होते हैं वो दिखने शुरू हो जाते हैं। तो फिर जब दूसरा प्रश्न सिद्धों ने किया कि सतगुरु सच्चे पातशाह जी बताएं कि ये सब कुछ ऐसे करने से वाहिगुरु खुश होते हैं, तो सतगुरु नानक साहब ने कहा सिद्ध लोगों, हाँ यही तरीका है उस परवरदिगार को खुश करने का, एकांत होकर के, सच रह करके, नाम सत्य रटन करके उस परवरदिगार को भेंट किया जाए। परवरदिगार किसी चीज़ का भूखा प्यासा नहीं है, केवल गोविंद प्रेम प्यार का भूखा है, उसको प्यार दिया जाए। इसलिए गुरु नानक साहब फरमाते हैं, फिर दूसरी पंक्ति में गुरु नानक साहब ने फरमाया, सिद्धों ने प्रश्न किया कि जो कर्म के मुक्ति प्राप्त नहीं हो सकती है, मुक्ति वास्ते कुछ वस्तु की क्या ज़रूरत होती है? तो हजूर फरमाते हैं, कर्मी आवे कपड़ा नदरी मोख द्वार। ऐ सिद्ध लोको, अच्छे और बुरे कर्म हमारे साथ और वो जामा कपड़ा माना जाता है। जैसे हम नए कपड़े डालते हैं और वो पुराने हो जाते हैं समय के बाद, तो उनको लाकर उतार दिया जाता है, फिर उनको बाद में धारण नहीं किया जाता है। इसलिए बुरे और अच्छे कर्म हमारा कपड़ा है। जैसे बुरे और अच्छे कर्म हमारा कपड़ा है, जैसे हम कपड़े को धारण करते हैं, ऐसे हम कर्मों को धारण करते हैं। तो फिर शरीर मिलता है और मुक्ति द्वार दरवाज़ा ज्ञान प्रभु की कृपा दृष्टि के साथ प्राप्त होता है। भाव मुक्ति साधना का फल नहीं, कृपा दृष्टि का फल होता है। जो अपने शरीर को अच्छे से, अपने अंदर की जीवा, अपने कूड़ पालना को तोड़ डाले, जो अपने परवरदिगार सच्चा प्रेम करता है, उस पर यह बख्शिश अटूट हो जाती है। इतनी बख्शिश हो जाती है कि कभी भी उसको हार नहीं आती है। ऐसा परवरदिगार का कहना है। तो फिर गुरु साहब फरमाते हैं, नानक एवै जानियै सब आपे सचयार। सतगुरु जी फरमाते हैं, ऐसे लोगों एवे इस प्रकार नाम प्रभु की सिफत और कृपा दृष्टि द्वारा इस भेद को जाना जाता है। और सच्चार प्रभु आप ही सर्व रूप होके सब दुनिया में विचर रहा है। सब दुनिया में प्रभु परमात्मा खुद है, आप हैं। एहो विष संसार तुम देख दे, एहो हर का रूप है, हर रूप नदरी आया। ऐ सिद्ध लोको, ये जो दुनिया है, ये संसार है, ये परवरदिगार का रूप ही तो है। इसलिए मैं छोटा सा यहाँ पे उदाहरण दूंगा, कभी किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए। दिलों में परवरदिगार का वासा है, दिलों में खुद परवरदिगार का राज है। जब सामने वाले इंसान को धोखा दिया जाता है तो कोई मत सोचे कि धोखा आगे वाले को दे रहे, नहीं, धोखा स्वयं को दिया जाता है, स्वयं को धोखा देते हैं। क्योंकि परवरदिगार जब दिल में रहते हैं तो जब आगे वाले को धोखा दे रहे हैं उसमें कौन है? तो उसमें परवरदिगार है, स्वयं फिर अपने आप को धोखा दे रहे हैं। इसलिए किसी को धोखा देना भी गलत है, किसी का दिल दुखाना भी गलत है। दिलों में परवरदिगार का वासा है। तो फिर गुरु नानक साहब फरमाते हैं कि ऐ सिद्ध लोगों, इस तरीके से ये संसार तुम देख दे ओ हर का रूप है, इस परवरदिगार के सारा स्वरूप इस दुनिया का रूप है। तो आगे फिर सिद्धों ने प्रश्न किया, तो ये सतगुरु जी चरना प्रश्न किया, सतगुरु जी, ऐ सतगुरु जी, सच्चे पातशाह अकाल पुरख जी, मुझे ये बताओ कृपा करके कि जो हजूर है इसका उत्तर कैसे हमको पता लगा? तो गुरु साहब फरमाते हैं, तो फिर गुरु साहब जी ने पांचवी पौड़ी में इसका उत्तर दिया, थाप्या ना जाए कीता ना होए। फरमाते हैं ऐसे दिलों को वह प्रभु किसी के पास से किसी जगह जानशीन नहीं किया जाता, वो नहीं थापा जाता है, वो नहीं, उसको कोई थापने वाला नहीं है। थाप्या ना जाए, उसको कोई जन्म देने वाला नहीं, कीता ना होए, उसको कोई पैदा करने वाला नहीं है। वो सर्वव्यापक है, खुद अपने आप में से आप है वो। इसलिए फिर सिद्धू ने प्रश्न किया, आपे आप, तो फरमाते हैं फिर वो प्रभु किस प्रकार हजूर वो दर्शन देते हैं। तो फिर गुरु साहब फरमाते हैं, आपे आप निरंजन सोए। कि ऐसे दिलों को वो परवरदिगार निरंजन शुद्ध स्वरूप है, प्रभु अपने आप से ही पैदा होया है, यथा अपने आप से स्वयं रूप है, अपने आप से प्रकाशित है, कोई इसको बनाने वाला नहीं, कोई इसको तोड़ने वाला नहीं, कोई इसको मारने वाला नहीं है। वो परवरदिगार अपने आप में से आप हैं। तो आज हमने पांचवी पौड़ी पर विश्राम दिया है। कल से हम इस पांचवी पौड़ी से आगे प्रारंभ करेंगे। आगे सिद्धों ने कौन से कौन से प्रश्न गुरु नानक साहब से पूछे, आपको कल के समय में ये सब उच्चारण बताया जाएगा। भूल चूक की माफ़ी। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।